Hello guys and welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग देखने वाले हैं कि जो मार्केट का करेक्शन होता है उसके कौन से दो टाइप्स है। सबसे इंपॉर्टेंट आज की वीडियो होने वाली, क्योंकि बहुत लोगों को ये डाउट होता है कि करेक्शन अगर मार्केट में हो रहा है तो क्या उसको सिर्फ रिट्रेसमेंट ही होनी चाहिए, क्या उसको प्रॉफिट बुकिंग बोल सकते हैं, या फिर क्या मार्केट साइडवेज जाता है उसको भी हम करेक्शन बोल सकते हैं क्या। तो आज के जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि टू टाइप्स ऑफ करेक्शन कौन से होते हैं, तो वो है सबसे पहला रिट्रेसमेंट। ठीक है, आप लिख सकते हो या फिर आप याद कर सकते हो, नोट डाउन कर सकते हो इसको। फर्स्ट जो पॉइंट है वो है रिट्रेसमेंट। तो मार्केट का स्ट्रक्चर क्या होता है, मार्केट ऊपर जाता है, रिट्रेसमेंट लेता है, फिर अपने ट्रेंड को कंटिन्यू करता है। अगर मार्केट को एक हेल्दी अप ट्रेंड कंटिन्यू करना है, मेंटेन करना है, तो उसके लिए ये जो करेक्शन है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इस करेक्शन में जो वीक हैंड्स होते हैं वो लोग निकलते हैं। ये हो गया फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट है कि यहाँ से जिसने बाय कर रखा है वो लोग प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, तो प्रॉफिट बुकिंग करेंगे और जो फ्रेश बायर्स है वो मार्केट में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर मार्केट को और एक अप मूव करना है तो क्या होता है, यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक मार्केट में आता है, कुछ लोग यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, फिर जैसे ही डिप मिलता है मार्केट में फिर जो लोग होते हैं फिर से फ्रेश बाइंग करते हैं डिप पे, और फिर मार्केट इस तरह से अपना एक अप ट्रेंड मेंटेन करता है। तो इसलिए करेक्शन आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। सेकंड जो टाइप का करेक्शन है वो है टाइम करेक्शन। तो टाइम करेक्शन किस तरह से होता है, टाइम करेक्शन की जगह मैं अगर कंसोलिडेशन बोलूँगा तो आपको ईजिली समझ में आएगा, तो बहुत लोगों ने आप में से सुना होगा। तो कंक्लूजन अभी फ़िलहाल यहाँ तक ये है कि जो दो टाइप के करेक्शन होते हैं, हम लोग बैक टेस्ट भी करेंगे चार्ट पे। तो पहला जो होता है वो है रिट्रेसमेंट और जो सेकंड वन होता है वो है टाइम करेक्शन या फिर कंसोलिडेशन। कंसोलिडेशन किस तरह से होता है, मार्केट ऊपर तो जाता है, थोड़ी देर सेम लेवल पे हॉल्ट करता है, थोड़ी देर या फिर एक दो दिन, फिर मार्केट कंटिन्यू करता है। तो ये भी एक स्ट्रक्चर का ही पार्ट है, ज़रूरी नहीं है कि मार्केट यहाँ तक आएगा। मार्केट इस टाइप का करेक्शन अगर करता है तो भी इसको हम एक करेक्शन बोलेंगे और ये एक हेल्दी अप ट्रेंड के लिए ये भी वैलिड करेक्शन हम इसको बोल सकते हैं। अब हम थोड़ा सा चार्ट पे देख लेते हैं कि कब मार्केट किस तरह से करेक्शन करता है। यहाँ पे आप अगर देखते हो मार्केट ऊपर गया, इसने एक रिट्रेसमेंट लिया, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर इसने एक रिट्रेसमेंट लिया, फिर ऊपर गया, फिर रिट्रेसमेंट लिया। अब ये कौन सा क्या बना रहा है, ये रिट्रेसमेंट बना रहा है। फिर मार्केट ने क्या किया, ऊपर गया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो इसने एक टाइम करेक्शन लिया, ठीक है। पहले इसने यहाँ से एक रिट्रेसमेंट लिया, फिर यहाँ पे एक टाइम करेक्शन लिया और फिर मार्केट कंटिन्यू हुआ। फिर इसने आप देख सकते हो रिट्रेसमेंट नहीं लिया, इसने टाइम करेक्शन किया, यानी कि सेम लेवल पे वोलाटाइल होकर हॉल्ट किया। जितने लोगों ने मार्केट स्ट्रक्चर की वीडियो नहीं देखी है, मैं RECOMMEND करूंगा आपको, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है मार्केट स्ट्रक्चर और three phases of market structure. फिर मार्केट यहाँ से ऊपर गया, फिर आप देख सकते हो इसने सेम लेवल पे कंसोलिडेट किया बहुत देर। यहाँ पे आप अगर टाइम देखोगे तो ऑलमोस्ट दो से तीन घंटे कंटिन्यू ये सेम लेवल पे टिका रहा और फिर बाद में इसने एक अच्छा ब्रेकआउट दिया। तो ये होता है टाइम करेक्शन और फिर उसके बाद कंटिन्यू मोमेंटम कंटिन्यू करता है। फिर मार्केट यहाँ से ऊपर गया और फिर उसने क्या किया, ये आप देख सकते हो टोटली ये जो पूरा साइडवेज मार्केट है ये एक टाइम करेक्शन है। क्या मार्केट यहाँ पे जाने के बाद इस तरह से नीचे आया क्या? बिल्कुल भी नहीं। अगर सेम लेवल पे मार्केट क्या कर रहा है, ये देखिए वोलाटाइल वोलाटिलिटी बना रहा है यहाँ पे मार्केट। तो इसको बोलते हैं हम क्लियरली टाइम करेक्शन, कंसोलिडेशन भी आप इसको बोल सकते हो। एक रेंज बन जाती है, इसी रेंज में मार्केट कंटिन्यू चलता रहता है। अगर मार्केट यहाँ पे ऊपर जाता और इस तरह से अगर आता तो इसको हम बोलेंगे एक रिट्रेसमेंट है। फिर आप यहाँ पे फिबोनाची वगैरह लगा सकते हो, फिर यहाँ पे कोई आपका सेटअप बनता है तो यहाँ पे आप बाय कर सकते हो। इस तरह से मार्केट चलता है। और अगर आप बैक टेस्टिंग करोगे तो जब तक एक हेल्दी रिट्रेसमेंट या फिर एक हेल्दी कंसोलिडेशन नहीं होता तो इस तरह का मोमेंटम आपको एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए बैक टू बैक। क्या कभी आपने देखा है कि मार्केट इस तरह से सीधे जाता जाते हुए? बिल्कुल भी नहीं। चाहे आप दुनिया का कोई भी मार्केट ले लीजिए, मार्केट ऊपर जाता है या तो हॉल्ट करेगा या तो फिर रिट्रेसमेंट लेगा, फिर कंटिन्यू होगा। तो ये जो दो टाइप के रिट्रेसमेंट है, कुछ लोगों को कन्फ्यूजन होता होगा कि अगर कुछ लोगों का फॉर एग्जांपल सेटअप होगा, मार्केट अगर नीचे आएगा तो हम यहाँ पे बाय करेंगे, लेकिन अगर नीचे नहीं आता है और यहीं पे अगर हॉल्ट करता है तो भी आप इसको एक वैलिड करेक्शन मान सकते हो और उसके बाद आप यहाँ पे बाइंग की पोजीशन ले सकते हो अगर आपके आपका सेटअप इसमें फिट बैठ रहा है तो। आई होप आपको ये जो करेक्शन का जो कंसेप्ट है क्लियर हो गया है। अगर आप बैक टेस्टिंग करोगे तो और भी अच्छी बात है, आपका कॉन्फिडेंस और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। Thank you for watching this video guys. Description में टेलीग्राम लिंक है, वो आप ज्वाइन कर सकते हो। आपको लाइव मार्केट में कुछ सेटअप्स है, कुछ ट्रैप ट्रेडिंग सेटअप्स वगैरह मैं प्रोवाइड कर दूंगा।